शक्ति से मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel JAI JANSHAKTI में। My dear friends, आप लोग सभी जानते हैं ये जो लोन एप्लीकेशंस हैं जो कि आपको इंस्टेंटली लोन प्रोवाइड कराती हैं पैन कार्ड aadhar card पर, इनके बारे में आप लोग भली भांति जानते हैं, अच्छे तरीके जानते हैं, आप भली भांति परिचित हैं इनसे कि किस प्रकार की समस्याएं आपके सामने हो जाती हैं। अब गाइज़ मेरे देखने में ये आ रहा है ये जो लोन एप्लीकेशंस हैं, लोग चाहते हैं कि ये टोटली बैन हो जाएं, बट इसके लिए कोई भी व्यक्ति प्रयासरत नहीं है। मेरे देखने में ये आया है। देखिए मैं आपको बता दूं, 8 जनवरी 2020 से मैंने इस मुहिम की शुरुआत की कि जिससे कि लोगों को इस सब चीज़ों से बचाया जा सके, लोगों को आज़ादी दिलाई जा सके। क्योंकि मेरे देखने में जितना भी आया है, जैसे कि मैंने देखा है, देखिए ये जो instant personal loan application है, चाहे वह एन बी एफ सी रजिस्टर्ड हो चाहे N B F C without registered हो, इनसे आम व्यक्ति युवा जो है आज का वो बहुत ज़्यादा मतलब परेशान है। अगर उस व्यक्ति को ज़रा सी भी ज़रूरत पड़ती है वो तो तुरंत इमीडिएटली एप्लीकेशंस को सर्च करता है और उससे वो व्यक्ति लोन ले लेता है। फिर व्यक्ति एक से लेता है, व्यक्ति फिर दूसरे से लेता है, व्यक्ति फिर तीसरे से लेता है, व्यक्ति फिर चौथे से लेता है। लेकिन उस व्यक्ति को ये नहीं पता कि मैं इसकी भरपाई कहाँ से करूँगा, इस व्यक्ति को ये नहीं पता कि मैं इसको कहाँ से चुकाऊँगा। तो इसके चक्कर में लोग बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं। उनसे क्या होता है, इससे उनका सिविल स्कोर काफ़ी इम्पैक्ट करता है, दिक्कत करता है, जो कि आरबीआई ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और बहुत सारी दिक्कतें बन जाती हैं। फिर उनको डराया जाता है रिकवरी एजेंट्स के द्वारा, फिर उनको धमकाया जाता है, फिर उनके माता-पिता को डराया जाता है, मतलब कि आपके बेटे पे हम ऐसा केस कर देंगे, ये कर देंगे। इस प्रकार की बातें बहुत ज़्यादा बोली जाती हैं, क्योंकि व्यक्ति को आज की डेट में नॉलेज का अभाव नहीं है पूरे तरीके से कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। बस व्यक्ति क्या करता है कि हाँ उसको ज़रूरत पड़ी तो उसने ले लिया। देखिए मैं आपको बता दूं, मेरा उद्देश्य हमेशा से रहा है कि मैं लोगों को पूरे तरीके से इस सब से आज़ाद करा सकूं और अपनी वीडियोस के माध्यम से लोगों को भरपूर जानकारी दे सकूं कि व्यक्ति किसी भी तरीके से मिसगाइड ना रहे। लेकिन आज की डेट में हमारे देखने में ये आ रहा है, जो व्यक्ति इन कंपनियों से लोगों को आज़ाद कराने का काम कर रहे थे, हमारे चैनल बनने के बाद में जिन्होंने चैनल बनाए थे उनका खून इतना पानी बन गया है, उनकी जो सोच है इतनी ख़राब हो गई है कि हमारे चैनल पर अब व्यूज़ नहीं आ रहे तो हम लोन एप्लीकेशन का प्रमोशन स्टार्ट कर देते हैं। तो मेरे भाइयों, मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, क्या आप देश के लिए काम करते हैं, देश की जनता के लिए काम करते हैं, क्या आप पैसे के लिए काम करते हैं? इससे तो यही जाहिर होता है। अरे अगर आपके चैनल पर व्यूज़ नहीं आ रहे तो और बहुत सारे टॉपिक हैं और बहुत सारे कंटेंट हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप लोन एप्लीकेशंस का ही प्रमोशन करें।
आपने देखा होगा मेरे चैनल पर भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं आजकल इतने, फिर भी मैं लगातार वीडियोज़ लेकर के आ रहा हूँ, लगातार लोगों को जागरूक कर रहा हूँ। अरे भाई एक बात बताओ, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, ये बात तो आपको याद होगी। आज व्यूज़ नहीं आ रहे, कल व्यूज़ आएंगे, लेकिन कम से कम आप इस बात को भली भांति ध्यान रखिए कि इन लोन एप्लीकेशन ने किस तरीके से लोगों को प्रताड़ित किया, किस तरीके से लोगों के साथ में उत्पीड़न किया। ये बात तो आपको भली भांति अच्छे से याद हो गई, या आप उन बातों को भूल गए हैं। तो मेरे प्रिय देशवासियों, मेरा आपसे निवेदन है, जो भी यूट्यूबर इन लोन एप्लीकेशन को प्रमोट करते हैं उनको समझाने का प्रयत्न करें, उनको बताने का प्रयास करें कि भाई इस तरीके से एप्लीकेशंस का प्रमोशन आप ना करें, क्योंकि इनको आप जितना बढ़ावा देंगे, जो हमारी अब तक की मेहनत की गई है, जो सभी लोगों ने मिलकर मेहनत की है, फिर दोबारा इनको पूरे तरीके से मतलब आज़ादी मिल जाएगी, फिर दोबारा से ऐसे ही आ जाएंगे। क्योंकि देखिए लोग नहीं जानते कि क्या सही है क्या गलत है, कि उनको ज़रूरत पड़ती है वो ले लेते हैं। लेकिन एक बात मैं बता दूं, ये उनके लिए ही हानिकारक है। अगर आप छोटी-छोटी समस्याओं के लिए लोन पर ही निर्भर हो जाओगे तो फिर अब कैसे चलेगा, कैसे सारी चीज़ों को आप मैनेज करेंगे। अरे अपना खुद का इन्वेस्टमेंट भी तो करना सीखिए, अपना बजट है उसको सुधारना सीखिए, सारी चीज़ें सीखिए। और बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो कि एक तो स्पेशली फाइनेंस गुरु कहता है अपने आप को, उस व्यक्ति को ये नहीं पता कि पहले हम व्यक्ति को इस इन्वेस्टमेंट कैसे करना है ये बताएं, लेकिन बस व्यक्ति कहता है कि इन्वेस्टमेंट करो, इन्वेस्टमेंट करो। व्यक्ति मैंने देखा है म्यूचुअल फंड्स की सारी चीज़ें देता है। अरे जब व्यक्ति को यही नहीं पता कि इस म्यूचुअल फंड्स को व्यक्ति कैसे यूज़ करेगा, क्या सारी चीज़ें करेगा, कैसे सारी चीज़ों को चलाएगा, कैसे उसको मैनेज करेगा, सारी चीज़ें होती हैं, विस्तार से बताई जाती हैं, समझाया जाता है। मानो एक कोर्स चलाया जाता है जैसे कि लोगों को पता लगे क्या सारी चीज़ें हैं, एक वीडियोस के माध्यम से सीरीज़ चलाई जाती है। जब भी तो लोग म्यूचुअल फंड्स की तरफ जाएँ या फिर किसी चीज़ को करें। तो देखिए इस तरीके से नहीं होता कि मैंने आपको ग्रो एप्लीकेशन का वो उठा दिया और कह दिया कि भैया आप इस पर वो सब चीज़ें करो। अरे उसको बताओ कैसे व्यक्ति उसका वो लगाएगा कि हाँ शेयर इतना गिर रहा है, क्या से सारी चीज़ें हैं, उसका अनुभव कैसे करेगा। ऐसे तो मैं बता दूं उठा करके। तो बस ये जो गुरु होते हैं, इन गुरुओं से ही बच के रहें आप। अगर आप इन गुरु के चक्कर में पड़ेंगे तो मे भी जहाँ तक मुझे लगता है आप अपना भविष्य बर्बाद कर लेंगे। आपसे पहले भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना भविष्य बर्बाद इन गुरुओं के चक्कर में कर लिया है, क्योंकि जैसे ही उनकी सैलरी डाउन होती थी वो इन एप्लीकेशन से लोन ले लेते थे, फिर नेक्स्ट डे आता, फिर नेक्स्ट डे मंथ ऐसी आता था उनकी सैलरी का, फिर उनके सामने इसी प्रकार की समस्या आ जाती थी। तो देखिए आप इन सभी लोगों से विनम्रता से निवेदन करें कि भाई ऐसे किसी एप्लीकेशंस का प्रमोशन ना करें और लोगों को जितना हो सके इन personal loan एप्लीकेशंस जो हैं इनसे बचाने का प्रयत्न करें। हमेशा आपने देखा होगा मैं अगर किसी एप्लीकेशन को रिव्यू करता हूं तो मैं उसकी पूरे तरीके से जानकारी लोगों को देता हूं कि ये एप्लीकेशन आपके माता-पिता को इस तरीके से कर सकती है, ये सारी चीज़ें हैं, मैं डिटेल में इंफॉर्मेशन देता हूं। उससे क्या होता है, व्यक्ति के पास में इंफॉर्मेशन जा रही है। अगर व्यक्ति उस एप्लीकेशंस को पर लोन लेगा या कुछ भी करेगा तो व्यक्ति उसे पता होगा कि हाँ मैंने सब कुछ जानते हुए, सब कुछ सारी चीज़ों को समझते हुए मैं फिर भी इसकी तरफ बढ़ा। मैं पूरे तरीके से लोगों को जागरूक करने का प्रयास करता हूँ, पूरे तरीके से लोगों को इस सब चीज़ों से बचाने का प्रयास करता हूँ। तो गाइज़ आपका जो एक क्वेश्चन था ये लोन एप्लीकेशन बैन ना होने का, देखिए मैं आपको बता दूँ ये एप्लीकेशन अब तक तो मुझे नहीं लगता बैन हो पाएंगी अगर ऐसे ही चलता रहेगा। अगर आप इन्हें वाकई में बैन कराना चाहते हैं तो देखिए आपको एक रहना पड़ेगा, एक साथ होकर के, इकट्ठा होकर के, जैसे लोगों को पहले आप जागरूक करते थे आप लोग ऐसे ही जागरूक करिएगा। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है, मेरी बातें अगर किसी व्यक्ति को बुरी लगी होंगी तो उनके लिए मैं हाथ जोड़ करके तहे दिल से माफ़ी हूँ, क्योंकि देखिए मेरा काम है लोगों को जागरूक करना, अवेयर करना, उनको सही जानकारी देना। लेकिन अगर फिर भी मेरी बात कोई बुरी लगी है तो फिर भी मैं हाथ जोड़ करके उनसे क्षमा प्रार्थी हूँ, ठीक है। क्योंकि देखिए मेरा काम जागरूकता का है, वो मैं निरंतर करता रहूँगा। और बहुत सारे लोगों को मेरी बातें जो है बुरी भी लग जाती हैं, बट मैं इसके लिए पहले ही बोल चुका हूँ, बट मेरा काम है जागरूक करना, वो मैं करता रहूँगा। मेरा ज़मीर इतना सस्ता नहीं है कि इन छोटी-छोटी एप्लीकेशंस या इन छोटे-छोटे लोगों से इनके चक्कर में आकर के चंद पैसे के लिए बिक जाएगा। बस भाई, आप लोगों से फिर मैं किसी और वीडियो में मिलता हूँ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।